साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए यूपीएससी, MPPSC, एसएससी, यूपीएसआई, बैंक्स और अन्य सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई भी प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप बड़ी आसानी से उन प्रश्नों को भी सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही साथ में आज आपको एनिमेशन और चित्रों के माध्यम से भी सारी चीज़ें बताई जाएंगी। तो चलिए बिना समय गवाए हुए चलते हैं सीधे प्रश्न नंबर एक की ओर। तो देखिए पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है। देखिए अभी हाल ही में विश्व पुस्तक पर कॉपीराइट दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन ए है बाईस अप्रैल, ऑप्शन बी है तेईस अप्रैल, ऑप्शन सी है बारह अप्रैल या फिर ऑप्शन नंबर डी है दस अप्रैल। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो यह है इसका आंसर, यानी कि बी, यानी कि तेईस अप्रैल को जो है विश्व पुस्तक पर कॉपीराइट दिवस मनाया गया है। ठीक है, तो देखिए चित्र आपके सामने आ रहा है तो आपको चीज़ें जो है हमेशा के लिए याद रहेंगी। तो वर्ल्ड बुक डे कब मनाया गया है? तेईस अप्रैल को मनाया गया है। चलिए इस प्रश्न के बारे में आपको अगली स्लाइड में पूरी जानकारी देते हैं। देखिए तो विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस प्रतिवर्ष तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। अब किसके द्वारा मनाने की शुरुआत की गई थी वो भी आपके लिए जानना जरूरी है। तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, जिसे यूनेस्को के नाम से जाना जाता है, तो यूनेस्को के द्वारा पाठन, पठन और कॉपीराइट को बढ़ावा देने के लिए तेईस अप्रैल को आयोजित किए जाने वाला एक कार्यक्रम है। ठीक है, तो किसके द्वारा चालू किया गया था? यूनेस्को के द्वारा इसको चालू किया गया था। अब यहाँ पर यूनेस्को की बात आ गई तो कुछ स्टैटिक के जो प्रश्न होंगे वो आपसे पूछे जा सकते हैं करंट अफेयर से संबंधित। आइए देखते हैं। तो यूनेस्को के महानिदेशक कौन है वर्तमान में? तो आंद्रे अजोले जो है वो यूनेस्को के वर्तमान महानिदेशक हैं। यूनेस्को के गठन की बात कर लेते हैं तो चार नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को यूनेस्को का गठन हुआ था। बाकी यूनेस्को का मुख्यालय बात कर लेते हैं तो पेरिस जो कि फ्रांस में स्थित है वो यूनेस्को का मुख्यालय है। हाँ, वही एफिल टावर वाला, ठीक है, याद आ रहा है ना आपको। तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दो की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर दो, तिरपन लोगों के साथ लापता हो चुकी एक पनडुब्बी की खोज के लिए भारतीय सेना ने अपनी किस पनडुब्बी को तैनात किया है? अभी हाल ही में चर्चा में आया था कि तिरपन लोगों को लेकर के एक पनडुब्बी जो है वो खो गई है कहीं महासागर में, तो उसकी खोज के लिए भारतीय सेना ने अपनी किस पनडुब्बी को तैनात किया है? कुछ स्पेशल यहाँ पर आ, मतलब मशीनें लगी हुई हैं इस भारतीय पनडुब्बी में, जो जिसका काम ही यही है कि कोई चीज़ अगर समुद्र में खो गई है तो उसको ढूंढने का काम जो है वो भारत की इस पनडुब्बी के द्वारा किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन ए है I N S Talwar, option B है D S R V, option C है I N S Sindhu Rakshak या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं कि कौन सी पनडुब्बी है भारत की जो स्पेशली इसीलिए जानी जाती है। सही आंसर बी यानी कि डी एस आर वी नाम की जो पनडुब्बी है, देखिए चित्र भी देख लीजिए आप, तो ये है वो पनडुब्बी यानी डी एस आर वी, जो कि जिसका मेन काम ही यही है कि कोई चीज़ अगर समुद्र में खो जाती है तो उसकी तलाश के लिए डी एस आर वी को भेजा जाता है। तो चलिए आइए देखते हैं इसके बारे में कुछ जानकारी इस प्रश्न के बारे में जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। देखिए बाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को भारतीय नौसेना ने तिरपन लोगों के साथ लापता हो चुकी एक पनडुब्बी के लिए इंडोनेशिया नौसेना की खोज का समर्थन करते हुए अपनी पनडुब्बी डी एस को तैनात किया है। यानी कि इंडोनेशिया की जो नौसेना है वो यहाँ पर खोज कर रही है, तो भारतीय मतलब भारतीयों से उन्होंने हेल्प मांगी, तो भारत ने भी अपनी एक पनडुब्बी यानी कि डीएसआरवी को यहाँ पर तैनात किया है। अब देखिए कौन सी वो पनडुब्बी है जो कि खो गई है, तो के आर आई नगला 402 जर्मन निर्मित पनडुब्बी 22 अप्रैल 2021 को बाली स्टेट के पाक, पास सैन्य अभ्यास के दौरान लापता हो गई। यानी कि यहाँ पर बाली स्टेट के पास एक सैन्य अभ्यास चल रहा था, इसी दौरान जो है तिरपन लोगों को लेकर के के आर आई नगला चार सौ दो एक जर्मनी की जो है पनडुब्बी है वो यहाँ पर लापता हो गई है। अब देखिए भारतीय जो डीएसआरवी है समुद्र में संकट में पनडुब्बियों की स्थिति का पता लगाने के लिए एक साइड स्कैन सोनार से लैस है। यानी कि इसमें ये स्पेशलिटी है, इसमें एक मशीन लगी हुई है साइड स्कैन सोनार, जो जिसका काम ही यही है कि समुद्र में कोई चीज़ अगर खो गई है तो उनका पता लगाना। और आपको ये भी पता होगा कि सोनार के माध्यम से क्या होता है, समुद्र की गहराई या समुद्र में कौन सी चीज़ें कहाँ पर स्थित हैं, तो सोनार के माध्यम से ही पता चलती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर तीन, अभी हाल ही में मंगल ग्रह पर किस रोवर के द्वारा ऑक्सीजन का निर्माण किया गया है? तो वह मंगल ग्रह पर खुद ही ऑक्सीजन बनाने का कार्य किया जा रहा है। आइए देखते हैं, ऑप्शन ए है प्रज्ञान, ऑप्शन बी है कॉपरनिकस, ऑप्शन सी है परसिवरेंस, या फिर ऑप्शन नंबर डी है अनेक्सिटी। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि परसिवरेंस रोवर। देखने में कैसा लगता है वो भी देख लेते हैं। तो देखिए यह है आपका परसिवरेंस रोवर। तो इस रोवर के द्वारा जो है मंगल पर ऑक्सीजन का निर्माण किया गया। अब आपको लग रहा होगा कि ऑक्सीजन का निर्माण स्वयं से कैसे किया गया, तो आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं इस प्रश्न के बारे में। देखिए मंगल पर कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वायुमंडल में छियानवे प्रतिशत यानी कि छियानवे प्रतिशत जो है मंगल पर कार्बन डाइऑक्साइड ही है। और पृथ्वी के वायुमंडल में इक्कीस प्रतिशत की तुलना में ऑक्सीजन केवल जीरो पॉइंट तेरह प्रतिशत है। जैसा कि आपको पता है कि पृथ्वी के वायुमंडल में इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन है, लेकिन जो मंगल है मंगल पर सिर्फ जीरो दशमलव एक तीन प्रतिशत ही ऑक्सीजन है। अब परसिवरेंस रोवर क्या कर रहा है, तो परसिवरेंस रोवर में मॉक्सी एम ओ एक्स आई नाम से एक उपकरण रखा हुआ है जो पृथ्वी पर एक पेड़ की तरह कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करता है और ऑक्सीजन का उत्सर्जन करता है। यानी कि जो एम ओ एक्स आई मॉक्सी नाम का जो उपकरण है वो क्या करता है मंगल पर, तो जो वहां पर ऑक्सीजन मतलब वो कार्बन डाइऑक्साइड जितनी फैली हुई है उस कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करता है और कुछ मात्रा में जो है ऑक्सीजन बना करके निकालता है। ठीक है, यानी एक पेड़ का काम कर रहा है कहाँ पर, मंगल मंगल ग्रह पर ये परसिवरेंस रोवर। ठीक है, अब देखिए नासा का परसिवरेंस रोवर इसी वर्ष 18 फरवरी को मंगल ग्रह की सतह पर सफलतापूर्वक उतरा था। तो ये static gk का प्रश्न बन सकता है कि जो नासा का परसिवरेंस रोवर है वो कब उतरा था मंगल की सतह पर, तो 18 फरवरी को मंगल ग्रह की सतह पर उतरा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर चार, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक दवाओं की रिकवरी के लिए सूचना देने वाले को इनाम देने की घोषणा की है? ऑप्शन ए है Punjab, option B Himachal Pradesh, option C Uttarakhand, या फिर ऑप्शन नंबर डी है बिहार। चलिए आंसर देखते हैं।
देखिए सही आंसर है ए, यानी कि पंजाब। जी हाँ, उड़ता पंजाब से ही आप याद कर सकते हैं। देखिए पंजाब ने ये व्यवस्था चालू की है कि अभी हाल ही में राज्य सरकार जो है पंजाब ने, उसने ये व्यवस्था की है कि नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक दवा, ये एक ऐसी दवा होती है जो मतलब कि ड्रग्स लेने की यूज में की जाती है। जैसे अगर आपको पता ही होगा कि पंजाब में सबसे ज़्यादा ड्रग्स लोग लेते हैं, यानी नशा का सबसे ज़्यादा जो है, सबसे ज़्यादा नशा कहाँ पर किया जाता है, तो पंजाब में किया जाता है। आपने एक मूवी देखी होगी उड़ता पंजाब के नाम से, ठीक है। तो यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं बादल जी, उन्होंने ये कहा है कि जो भी यहाँ पर हमको सूचना देगा कि इन इन जो दवाएं हैं, ये ड्रग्स वाली जो दवाएं हैं, इनका जो है कहीं पर इकट्ठा करके इनको रखा जा रहा है, जिसका उपयोग ये लोग बाद में ड्रग्स के लिए करेंगे, अगर इसकी कोई जानकारी हमको देता है तो हम उसको इनाम देंगे, ठीक है। तो ये इनाम की घोषणा किसके द्वारा की गई है, तो पंजाब राज्य सरकार के द्वारा इनाम योजना चालू की गई है, ठीक है। तो याद रखिएगा, नशे को रोकने के लिए, कुल मिलाकर के नशे मुक्ति के लिए यहाँ पर पंजाब राज्य सरकार के द्वारा ये इनाम योजना चालू की गई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर पाँच, बच्चों की पुस्तक the Christmas pig J K Rowling कब रिलीज होगी? ये बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक होने वाली है। क्यों महत्वपूर्ण है ये? क्योंकि इसके लेखक जो है वो बहुत फेमस हैं, ठीक है। उन्होंने और कौन-कौन सी किताबें लिखी हैं वो सारी जानकारी हम देंगे। पहले प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो सितंबर 2021 में रिलीज होगी, या फिर नवंबर 2021 में, या फिर अक्टूबर 2021 में, या फिर अगस्त 2021 में? तो कब रिलीज होने वाली है बच्चों की पुस्तक द क्रिसमस पिंग, ठीक है। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि अक्टूबर 2021 में बच्चों की पुस्तक द क्रिसमस पिंग रिलीज होगी। तो इसका कवर पेज भी आपको दिखा देते हैं जिससे कि आपको याद रहे। तो ये उसका कवर पेज है। चलिए इस पुस्तक के बारे में आपको जानकारी देते हैं कि हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है। आइए देखते हैं। तो देखिए, इस अक्टूबर जेके रोलिंग की नई किताब the Christmas pig J K Rowling release होने वाली है, जिसमें सभी नए पात्रों के साथ बच्चों के लिए कहानियां हैं। ये किताब 12 अक्टूबर को रिलीज हो जाएगी। तो डेट भी दे दी गई है, 12 अक्टूबर को ये किताब रिलीज होगी। अब देखिए, जेके रोलिंग ने ही हैरी पॉटर उपन्यास लिखा था और हैरी पॉटर जो उपन्यास है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, इसलिए इनकी ये किताब जो है ये भी आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गई है कि जो किताब द क्रिसमस पिंग है उसके लेखक कौन है, या ऐसे पूछा जा सकता है तो आपको बताना है जेके रोलिंग जो है वही इस पुस्तक के भी लेखक हैं। किसके? द क्रिसमस पिंग के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न नंबर छह, निम्न में से किसने कोरोना वायरस रोगियों के लिए प्रोनिंग फॉर सेल्फ केयर की सलाह दी है? ऑप्शन ए है नीति आयोग, ऑप्शन बी है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय, ऑप्शन सी है डब्ल्यू एच ओ India, या फिर ऑप्शन नंबर डी है केंद्रीय आयुष मंत्रालय। चलिए आंसर देखते हैं इसका। सही आंसर है बी, यानी कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस रोगियों के लिए प्रोनिंग फॉर सेल्फ केयर की सलाह दी है। अब ये क्या होता है प्रोनिंग फॉर सेल्फ केयर, ये आपको इस चित्र के माध्यम से समझ में आ जाएगा। देखिए देखिए तो ये एक तरह का योगा है, मतलब कि कैसे आपको योगा करना है उसके बारे में बताया गया। आप चित्र देख लीजिए, फिर आपको अगली स्लाइड में हम आपको बताते हैं कि कैसे इसके बारे में क्या बताया है यहाँ पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस रोगियों के लिए प्रोनिंग फॉर सेल्फ केयर की सलाह दी है। यह ऐसे रोगियों के लिए बेहद फायदेमंद होगा जिन्हें सांस लेने में तकलीफ होती है। अब देखिए, घर में आइसोलेट हुए कोरोना वायरस रोगियों को प्रोनिंग फॉर सेल्फ केयर करने की सलाह दी जाती है। यह एक तरह की योग प्रक्रिया है जो इम्यूनिटी के साथ साथ सांस की परेशानियों को भी दूर करती है। और क्या क्या स्टेप हैं वो आपने अभी देख ही लिया, जो हमने आपको यहाँ पर फोटो दिखाई थी उसमें पूरा स्टेप बताया गया था। अगर आपको लगता है, देखिए जो कोरोना वायरस से ग्रसित नहीं है वो भी इसको कर सकते हैं, इससे क्या होता है, इम्यूनिटी बढ़ती है, ठीक है, तो आप उस स्टेप को कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात है, अप्रैल 2021 में कोविड 19 के कारण श्रवण राठौर का निधन हो गया, वे किस क्षेत्र से संबंधित थे? ऑप्शन ए है अभिनय, ऑप्शन बी है संगीत, ऑप्शन सी है क्रिकेट या फिर ऑप्शन नंबर डी है हॉकी। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि संगीत से संबंधित है श्रवण राठौर। अब ये बहुत फेमस एक तरह से संगीतकार थे अपने जमाने की, तो पहले उनकी फोटो देख लेते हैं, फिर आपको इस प्रश्न के बारे में जानकारी देते हैं। तो देखिए ये है श्रवण राठौर की फोटो। आइए इस प्रश्न के बारे में आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए, नदीम श्रवण की जोड़ी के संगीतकार श्रवण राठौर का अप्रैल 2021 में कोविड 19 के कारण निधन हो गया है, ठीक है। तो देखिए दो लोग यहाँ पर सिंगर थे, कौन? नदीम और श्रवण। तो ये लोग अपने टाइम पे बहुत ज़्यादा फेमस थे। कौन कौन सी इन्होंने गाने लिखे हैं वो देख लेते हैं। तो आशिकी, साजन, हम है राही प्यार के, परदेश, राजा हिंदुस्तानी उनकी कुछ लोकप्रिय हिट फिल्में हैं। यानी कि इन फिल्मों ने जो है इन्होंने अपनी आवाज़ दी थी जितने भी इनके गाने थे। और आशिकी उस टाइम पर तो बहुत ज़्यादा फेमस फिल्म थी, अपने गानों की वजह से हिट हुई थी। तो संगीतकार कौन है? तो श्रवण राठौर जो है उन्होंने उस मूवी में संगीत दिया था, ठीक है। नदीम श्रवण की जोड़ी ने सर्वश्रेष्ठ संगीतकार के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार जीतने की हैट्रिक बनाई थी, यानी कि लगातार तीन बार राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था इन दोनों लोगों की जोड़ी ने, ठीक है। तो आपसे सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाएगा कि जो श्रवण राठौर है उनका संबंध किससे है, तो आपको बताना होगा कि संगीत से संबंध रखते हैं श्रवण राठौर। महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, दुनिया के पूर्व प्रख्यात नाटककार विलियम्स शेक्सपियर की 405वीं पुण्यतिथि कब मनाई गई? ऑप्शन ए है 21 अप्रैल, ऑप्शन बी है 22 अप्रैल, ऑप्शन सी है 23 अप्रैल या फिर ऑप्शन नंबर डी है 24 अप्रैल। तो कब 405वीं जयंती विलियम शेक्सपियर की मनाई गई? आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि 23 अप्रैल के दिन विलियम शेक्सपियर की 405वीं पुण्यतिथि यहाँ पर मनाई गई है। यह है विलियम शेक्सपियर, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इनकी अगली स्लाइड में पूरी जानकारी आपको देते हैं इनके बारे में। तो देखिए 23 अप्रैल को दुनिया के पूर्व प्रख्यात नाटककार विलियम शेक्सपियर की 405वीं पुण्यतिथि मनाई गई। सबसे लोकप्रिय शेक्सपियर नाटकों में रोमियो और जूलियट, तो याद रखिएगा रोमियो और जूलियट किसने लिखा था? तो विलियम शेक्सपियर ने ही लिखा था, ठीक है। हैमलेट, ओथलो आदि जो है ये प्रमुख उपन्यास है इनके, किसके? तो सबसे लोकप्रिय जो शेक्सपियर जो नाटक हैं, इनके द्वारा जो नाटक लिखे गए उनमें ये तीनों नाटक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, विलियम शेक्सपियर का जन्म पंद्रह में इंग्लैंड के स्ट्रेफोर्ड में हुआ था। तो जन्म आपसे पूछा जा सकता है। देखिए हम यहाँ पर हर एक एंगल से प्रश्न को कवर कर रहे हैं, क्योंकि कथन वाले जो प्रश्न पूछते हैं ना तो उसमें आपसे ऐसे ही पूछ लिया जाता है कि विलियम शेक्सपियर के इनमें से कौन कौन से उपन्यास हैं, उपन्यास के नाम दे देंगे। फिर आपसे बोलेंगे विलियम शेक्सपियर का जन्म पंद्रह में इंग्लैंड के स्ट्रेटफोर्ड में हुआ था। अगला पूछेंगे तेईस अप्रैल को इनकी पुण्यतिथि मनाई गई। अब आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा कथन सही है, पहला दूसरा तीसरा तीनों सही है, पहला दूसरा सही है। तो ऐसे प्रश्नों को आप तभी सॉल्व कर सकते हैं जब आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी होगी, और यही प्रयास हमारे द्वारा किया जाता है। तो अगर हमारा प्रयास आपको अच्छा लग रहा हो और आज की वीडियो में बहुत मेहनत लगी भाई, वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों के पास शेयर करना है, आज दिल से शेयर करना है आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न नंबर नौ, अप्रैल 2021 में किस राज्य ने सैनिटाइजेशन के लिए शुक्रवार से रविवार तक सभी सरकारी कार्यालयों को बंद करने का फैसला लिया है? जितने भी यहाँ पर इनिशिएट लिए जा रहे हैं राज्य सरकारों के द्वारा, वो सारे आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि आपका जो एग्जाम 20 जून को आने वाला है, MPPSC की अगर बात करते हैं या फिर आगे जो भी एग्जाम आने वाले हैं, तो कोरोना के बाद जैसे ही एग्जाम स्टार्ट होंगे तो लगभग फिफ्टी परसेंट जो करंट अफेयर होगी वो आपके कोरोना से ही बनेगी। याद रखिएगा, राज्य सरकार द्वारा जो भी इनिशिएट लिए जा रहे हैं वो सारे आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। जिनका भी निधन कोविड नाइन्टीन की वजह से हो रहा है वो सारे आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है पंजाब, ऑप्शन बी है उत्तराखंड, ऑप्शन सी राजस्थान या फिर ऑप्शन नंबर डी है गुजरात। तो बताइए किस राज्य सरकार ने यहाँ पर जो लास्ट के तीन दिन है यानी शुक्रवार, शनिवार, रविवार, तीनों दिन ऑफिसेस को बंद करने का फैसला लिया है? क्यों? क्योंकि सैनिटाइजेशन करवाना है। आइए देखते हैं आंसर। देखिए सही आंसर है बी, यानी कि उत्तराखंड राज्य सरकार ने ये जो है फैसला लिया है कि जो भी शुक्रवार, शनिवार और रविवार तीन दिन के लिए जो है सरकारी ऑफिसेज बंद रहेंगे। आइए देखते हैं। तो देखिए उत्तराखंड सरकार ने सैनिटाइजेशन के लिए शुक्रवार से रविवार तक सभी सरकारी कार्यालयों को बंद करने का फैसला किया है। उत्तराखंड में कोविड नाइन्टीन मामलों की संख्या 21 अप्रैल 2021 को 4000 पार कर गई, इसलिए यह निर्णय लिया गया है कि राज्य सरकार के कार्यालय सैनिटाइजेशन के लिए शुक्रवार से रविवार तक बंद रहेंगे। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री की। तो तीरथ सिंह रावत जो है वो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल कौन है? तो बेबी रानी मौर्य जो हैं वो यहाँ पर राज्यपाल हैं उत्तराखंड की। साथ ही साथ में आपको जानकारी दे दें, उत्तराखंड के बारे में बहुत सारी चीज़ें हमने आपको बताई हैं, एक बार रिकॉल करा देते हैं। तो उत्तराखंड ने अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी जो है वो गैरसैंण को बनाया है। हिम तेंदुआ संरक्षण परियोजना उत्तराखंड में ही चल रही है। चार धाम परियोजना उत्तराखंड में ही चल रही है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में ही है और आर पार देखने वाला सस्पेंशन ब्रिज जो है वो भी आपका उत्तराखंड में ही बनाया गया है। बहुत सारी चीज़ें हमने आपको रिवाइज कराई हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, मध्य प्रदेश में किस शहर में खंडवा रोड पर स्थित राधा स्वामी सत्संग आश्रम में राज्य का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन सेंटर बनाया गया है? ऑप्शन ए है इंदौर, ऑप्शन बी है भोपाल, ऑप्शन सी है रीवा या फिर ऑप्शन नंबर डी है जबलपुर। चलिए आंसर देखते हैं। एमपी जीके का ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एमपी करंट अफेयर का तो आपके लिए और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसका सही आंसर ए यानी कि इंदौर में जो है राधा स्वामी एक सत्संग आश्रम है जहां पर राज्य का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर बनाया गया है। चलिए जानकारी लेते हैं इस केयर सेंटर के बारे में। तो देखिए मध्य प्रदेश में इंदौर में खंडवा रोड पर स्थित राधा स्वामी सत्संग आश्रम में राज्य का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर बनाया गया। जिन रोगियों के घर में आइसोलेशन की सुविधा नहीं है और उन्हें नियमित निगरानी की आवश्यकता है, उन्हें यहाँ पर रखा जाएगा। कहाँ पर? जो कोविड नाइन्टीन केयर बनाया, केयर सेंटर सबसे बड़ा बनाया गया है इंदौर में, यहाँ पर रखा जाएगा। इस केयर सेंटर की शुरुआत 600 बिस्तरों के साथ की जा रही है, यानी कि शुरुआत में इसमें 600 बिस्तर होंगे, 600 रोगियों को यहाँ पर डेली देखभाल की जा सकती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम चलते हैं जिसका आपको इंतजार है। तो कल हमने एक प्रश्न पूछा था कि विराट कोहली को कौन सा पुरस्कार दिया गया है, किस किस ने सही आंसर दिया है, उनका आज आपको फोटो भी दिखाई दे रहा है। तो कल के प्रश्न का सही आंसर था स्पिरिट ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया है और जिन्होंने पूरी जानकारी दी है बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले देखने को है तो निपुर जरोरिया, नुपुर जरोरिया, इन्होंने पूरी जानकारी दी है। Virat Kohli was bestowed with the Rajiv Gandhi Khel Ratna award. Rajiv Gandhi Khel Ratna award कब मिला था, इनके बारे में पूरी जानकारी दी है। आईसीसी अवार्ड गैरी और गैरी फील्ड सोबर्स अवार्ड कब दिया गया, पूरी जानकारी इन्होंने दी है, बहुत बहुत धन्यवाद। उसके बाद सत्यम राजपूत ने पूरी जानकारी दी है विराट कोहली के बारे में, स्पिरिट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया। देव शर्मा ने बताया स्पिरिट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है। सचिन पारासर ने यहाँ पर बताया ICC spirit of the year का अवार्ड दिया गया है। तो डेली हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, उसका जवाब देने वाले का नाम जो है ऐसे ही स्क्रीनशॉट के साथ में अगली वीडियो में देखने को मिलता है। चलिए आज के प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो आज का प्रश्न है, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? सबसे पहला नेशनल पार्क भारत का कौन सा है, कहाँ पर स्थित है? आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, कहीं पर भी सर्च करके बस आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। क्यों? क्योंकि जो भी प्रश्न आप अगर कमेंट बॉक्स में उसका आंसर टाइप कर देते हैं, वो चीज़ें आपके दिमाग में टाइप हो जाती हैं। जब भी प्रश्न आपको इसका देखने को मिलेगा, बिल्कुल सही आंसर लगा करके आएंगे। अब विराट कोहली से संबंधित कोई भी प्रश्न आ जाए, जिन चार लोगों ने यहाँ पर कमेंट किया है उनका वो प्रश्न कभी भी गलत नहीं होने वाला है। तो उम्मीद करते हैं आप भी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे, आंसर जरूर लिखेंगे। बाकी ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास इसको शेयर कर दीजिए। भाई बहुत मेहनत लगी है आज, कम से कम आज तो शेयर कर ही दीजिए, ठीक है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।